आइए दोस्तों, मैं आपको आज नेपाल के बारे में जानकारी देता हूँ, किस प्रकार से नेपाल क्या क्या किए हुए हैं। लेकिन दोस्तों, यह बात बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि Sita ji ka janm kahan per हुआ था। बहुत ही ऐसे व्यक्ति हैं जो जानते हैं कि मिथिला में, लेकिन मिथिला पूर्ण रूप से कहाँ पर पड़ता है? मिथिला पड़ता है नेपाल में, और नेपाल में Sita ji ka janm हुए थे। लेकिन दोस्तों, नेपाल में किस दिन को छुट्टी मनाया जाता है? वहाँ पर छुट्टी रविवार को नहीं मनाया जाता है, वहाँ पर शनिवार को छुट्टी मनाया जाता है। दोस्तों, बरसात को पानी को इकट्ठा करने में नेपाल एक नंबर स्थान है। किस प्रकार के जब वर्षा होता है अपने घरों पर जब पानी गिरता है उस पानी को इकट्ठा करते हैं, नेपाल एक नंबर है। नेपाल यहाँ बहुत ही बहुत ही सबसे अधिक मात्रा में बुद्ध ग्रह को मानते हैं। यहाँ के जितने भी व्यक्ति है वह बुद्ध ग्रह के बारे में बहुत ही श्रद्धा प्रेम रखते हैं। वहाँ पर महाशिवरात्रि नेपाल का सबसे बड़ा त्यौहार है। इतना बड़ा त्यौहार आज तक नेपाल में कोई भी त्यौहार को नहीं मनाया जाता है। लेकिन सब देशों में अलग-अलग प्रकार के धर्म के व्यक्ति रहते हैं, लेकिन नेपाल में कितने व्यक्ति किस धर्म के हैं? वहाँ पर हिंदू राष्ट्र धर्म कहते हैं, लेकिन कौन-कौन से इक्यासी परसेंट हिंदू धर्म के ही वहाँ पर व्यक्ति हैं। कोई भी इंसान जब किसी के दरवाजे पर जाते हैं तो वहाँ पर प्रणाम करके और हाथ मिलाकर गले मिलाकर उनसे सम्मान किया जाता है। लेकिन वहाँ पर नहीं, वहाँ पर बहुत ही अजीब प्रकार के व्यवहार, जैसे कि जोकर की तरह नाटक करके उनका सम्मान किया जाता है। नेपाल यहाँ देश है वह सबसे पुराना, यानी कि एशिया का सबसे पुराना देश है। वह एक सौ तेईस भाषा नेपाल में बोले जाते हैं। दुनिया का सबसे धीमा इंटरनेट कहाँ पर चलता है? वही देश नेपाल में सबसे धीमा इंटरनेट चलता है, इससे धीमा कहीं नहीं चलता है इंटरनेट। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा है? वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ साथ में बेल घंटी को दबा दें।
दोस्तों नेपाल ही एक ऐसा देश है जिसमें आप बहुत जल्द विदेश जा सकते हैं, यानी कि आप कहें तो मैं विदेश में आ गया हूँ।